नमस्कार दोस्तों, थिंक इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम मध्यकालीन भारत, उसकी राजनीति, समाज और संस्कृति पर चर्चा करेंगे, जो आठवीं से सत्रहवीं सदी के मध्य का भारत था। इसमें हम मुगलों का आगमन और बाबर और हुमायूं इसके बारे में जानेंगे। चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं। मध्य एशिया और भारत। सोलहवीं सदी एशिया और भारत में भारी परिवर्तनों की सदी थी। उस्मानी साम्राज्य, जिसका पंद्रहवीं सदी के मध्य में पुनरुत्थान हुआ, सोलहवीं सदी के मध्य में अपने शिखर पर जा पहुँचा। सीरिया और अनातोलिया में आधारित उस्मानी मध्य यूरोप को जीतने के आकांक्षी थे। उन्होंने मिस्र और मेसोपोटामिया पर अपना अधिकार जमा लिया था तथा इराक और ईरान को अपने प्रभुत्व में लाने का प्रयास किया था। ईरान में शिया मतावलंबी सफ़वी साम्राज्य पंद्रहवीं सदी की आखिरी चौथाई में सत्ता में आया। इराक और बगदाद पर अधिकार के लिए वह उस्मानी बादशाहों से भी टकराया तथा उसने उस्मानी क्षेत्रों में शिया मत को फैलाने का भी प्रयास किया। पंद्रहवीं सदी में मंगोल साम्राज्य के विघटन के बाद तैमूर ने ईरान और तूरान को फिर से एक शासन के अंतर्गत एकजुट किया। तैमूर का साम्राज्य वोल्गा नदी की निचली वादी से लेकर सिंधु नदी तक फैला था और इसमें एशिया माइनर, आज का तुर्की, ईरान, आक्सस पार के क्षेत्र, आक्सस नदी है, आक्सस पार के क्षेत्र, अफ़गानिस्तान और पंजाब का एक भाग शामिल था। तैमूर 1405 में मरा, पर उसका पोता शाहरुख मिर्ज़ा, जिसकी मृत्यु 1448 में हुई थी, उसके साम्राज्य में के एक भाग को बचाए रखने में सफल रहा। उसने कला और साहित्य को प्रोत्साहन दिया और उसके काल में समरकंद और हेरात पश्चिम एशिया के सांस्कृतिक केंद्र बन गए। समरकंद के शासन या समरकंद के शासक की पूरी इस्लामी दुनिया में भारी इज़्ज़त थी। पंद्रहवीं सदी के उत्तरार्ध में एक बड़ी सीमा तक साम्राज्य को बांटने की तैमूरियों की परंपरा के कारण उसकी शक्ति तेज़ी से कम हुई। अब जन्म लेने वाले विभिन्न तैमूरी रजवाड़े हमेशा आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे। इसके कारण दो नए तत्वों को सामने आने का अवसर मिला। उत्तर से उज़्बेक लोगों का एक तुर्क मंगोल कबीला आक्सस पार के क्षेत्र में घुस आया। उज़्बेक मुसलमान तो बन चुके थे, पर तैमूरी उन्हें हीन समझते थे, क्योंकि वे उन्हें असंस्कृत और बर्बर मानते थे। और भी पश्चिम में सफ़वी नाम का एक नया राजवंश ईरान पर वर्चस्व जमाने लगा। सफ़वी सुल्तान सूफियों के एक ऐसे सिलसिले के वंशज थे जो पैगंबर को अपना पूर्वज ठहराता था। उन्होंने मुसलमानों के शिया फ़िरके का समर्थन किया और उन लोगों को उत्पीड़ित किया जो शिया रीति रिवाज अपनाने को तैयार न थे। दूसरी ओर उज़्बेक सुन्नी थे। इस तरह इन दोनों तत्वों के राजनीतिक टकराव में, फिरकाई टकराव में जहर घोला।
इस तरह सोलहवीं सदी में एशिया में तीन शक्तिशाली साम्राज्यों, उस्मानी, सफ़वी और उज्बेक के टकराव की ज़मीन तैयार हो चुकी थी। भारत में गंगा की वादी के पुनः एकीकरण की दशाएँ तैयार हो रही थी, जिसके कारण साम्राज्यवादी शासन का एक नया चरण आरंभ हुआ। इसका आधार शर्की राज्य का पतन और लोदियों के अंतर्गत गंगा की ऊपरी वादी का पुनः एकीकरण था। लेकिन लोदियों को साथ ही साथ अपना ही राज्य, अपनी ही राज्य व्यवस्था के अंतर्गत कबीलाई अलगाववाद का सामना करना पड़ा। अगर इस समस्या का समाधान निकल आता, चाहे वह स्वयं के प्रयास से हो या बाहरी हस्तक्षेप से, तो उत्तर भारत में एक नए साम्राज्य की स्थापना का मार्ग प्रशस्त हो जाता। तैमूरियों के उदय और बाबर के आगमन को इसी संदर्भ में देखा जाना चाहिए। अब चर्चा करते हैं बाबर की। चौदह सौ चौरानवे में बारह वर्ष की छोटी उम्र में ही बाबर आक्सस पार के एक छोटे से राज्य फरगना का राजा बना। उज्बेक खतरे की ओर से आँखें बंद करके तैमूरी शहजादे एक दूसरे से लड़ने में व्यस्त थे। बाबर ने भी अपने चाचा से समरकंद को छीनने का प्रयास किया। उसने दो बार इस नगर को जीता, पर दोनों अवसरों पर शीघ्र ही उसे खो बैठा। दूसरी बार बाबर को बाहर निकालने में सहायता देने के लिए उज्बेक सरदार शैबानी खान को बुलाया गया। शैबानी खान ने बाबर को हराकर समरकंद को जीत लिया। जल्दी उसने इस क्षेत्र के बाकी तैमूरी राज्यों को भी रौंद डाला। इससे बाध्य होकर बाबर काबुल की ओर चला, जिसे उसने 1504 में जीता। अगले चौदह वर्षों तक उज्बेकों से अपना वतन फिर जीतने के लिए बाबर मौके का इंतज़ार करता रहा। उसने इस कार्य में अपने चाचा, अर्थात हेरात के शासक की मदद लेने का प्रयास किया, पर कोई लाभ नहीं हुआ। अंततः शैबानी खान ने हैरात को भी रौंद दिया। इसके चलते उज्बेकों और सफावियों में सीधा टकराव हुआ, क्योंकि सफ़वी शासक भी हैरात और आसपास के क्षेत्रों के दावेदार थे, जिनको समकालीन लेखकों ने खुरासान कहा है। 1510 में मर्व के पास, मर्व जगह है, तो 1510 में मर्व के पास एक मशहूर लड़ाई में ईरान के शाह इस्माइल ने शैबानी खान को हराकर मार दिया। बाबर ने अब समरकंद को जीतने की एक और कोशिश की और इस बार उसने ईरानी फौजों की मदद ली। उसे समरकंद में बाकायदा गद्दी पर बैठाया गया, पर वह ईरानी सिपहसालारों के नियंत्रण से ऊबने लगा, जो बाबर को एक स्वतंत्र शासक के बदले एक ईरानी सूबे की सूबेदार के रूप में ही रखना चाहते थे। इस बीच उज़्बेक तेजी से अपनी हार के झटके से मुक्त हो गए। बाबर एक बार फिर समरकंद से निकल निकाला गया और उसे फिर काबुल आना पड़ा। अंततः खुश शाह इस्माइल को 1514 में उस्मानी सुल्तान ने हरा दिया, जिसके कारण उज्बेक आक्सस पार के क्षेत्रों के निश्चित मालिक बन बैठे।
इस विकास क्रमों ने आखिर बाबर को भारत की ओर रुख करने पर मजबूर कर दिया। भारत की विजय। बाबर ने कहा है कि काबुल की विजय 1504 से लेकर पानीपत में अपनी जीत तक मैंने हिंदुस्तान को जीतने के बारे में सोचना कभी नहीं छोड़ा। पर उसे कभी यह काम हाथ में लेने का उपयुक्त अवसर नहीं मिला था, क्योंकि कभी अपने बेगों की आकांक्षाओं और कभी मेरे भाइयों और मेरे बीच के मतभेदों के कारण मेरा काम रुक जाता था। मध्य एशिया से पहले के असंख्य हमलावरों की तरह बाबर भी भारत की बेपनाह दौलत के कारण उसकी ओर आकर्षित हुआ था। भारत सोने चांदी और सुख समृद्धि का एक देश था। बाबर का पूर्वज तैमूर भारत से अपने साथ न केवल भारी खजाना और अनेक कुशल दस्तकार ले गया, जिन्होंने उसे एशिया साम्राज्य को मज़बूत बनाने और उसकी राजधानी को सुंदर बनाने में सहयोग दिया था। उसने पंजाब के कुछ क्षेत्रों पर भी कब्जा कर लिया था, जो तैमूरों के उत्तराधिकारियों के अधीन कई पीढ़ियों तक रहे। बाबर ने जब अफ़गानिस्तान को जीता तो उसे लगा कि वह इन क्षेत्रों का वाजिब हकदार है। पंजाब की परगनों की बाबर की लालसा का एक और कारण काबुल की मामूली आय थी। इतिहासकार अबुल फजल कहते हैं, उसका यानी बाबर का शासन बदख्शां, कंधार और काबुल पर था, जिसने फौज की ज़रूरतों के लिए पर्याप्त आय नहीं मिलती थी तो वहाँ से उसे अच्छा खासा पैसा नहीं मिलता था। वास्तव में कुछ सरहदी इलाकों ने, कुछ सरहदी इलाकों में सेना और प्रशासन पर नियंत्रण का खर्च आमदनी से भी अधिक था। इन मामूली संसाधनों के बल पर बाबर अपने बेगों और रिश्तेदारों को पर्याप्त सुख सुविधाएँ नहीं दे सकता था। उसे काबुल पर उज़्बेक हमले की भी आशंका थी तथा वह भारत को शरण के लिए एक अच्छा स्थान और उज़्बेकों के खिलाफ कार्रवाई करने का उपयुक्त आधार मानता था। उत्तर पश्चिम भारत की राजनीतिक स्थिति भा, भारत में बाबर के प्रवेश के लिए उपयुक्त थी। 1570 1517 में सिकंदर लोदी की मृत्यु हो चुकी थी और इब्राहिम लोदी तख्त पर बैठा था। एक शक्तिशाली केंद्रीकृत साम्राज्य बनाने के लिए इब्राहिम के प्रयासों ने अफगान सरदारों को चौकन्ना कर दिया था और राजपूतों को भी। सबसे शक्तिशाली अफगान सरदार पंजाब का सूबेदार दौलत खान लोदी, जो था, लगभग एक स्वतंत्र शासक था। दौलत खान ने इब्राहिम लोदी के दरबार में सलाम बजाने के लिए अपने बेटे को भेजकर उससे सुलह करने का प्रयास किया। साथ ही वह भीड़ा के सरहदी इलाकों आदि स्थानों को जीतकर अपनी स्थिति को मज़बूत बनाने की इच्छा रखता था। 1518 और 1519 में बाबर ने भीड़ा के मज़बूत किले को जीत लिया। फिर उसने दौलत खान और इब्राहिम लोदी को पत्र और मौखिक संदेश भेजकर उन क्षेत्रों को देने की मांग की जो तुर्कों के थे। पर दौलत खान ने बाबर के दूत को लाहौर में नज़रबंद कर दिया उसने उसको ना तो मिलने का अवसर दिया, ना ही इब्राहिम लोदी के पास जाने की अनुमति दी। बाबर जब काबुल लौट गया तो दौलत खान ने भीड़ा पर कब्जा कर लिया और बाबर के तैनात कारिंदों को वहाँ से निकाल फेंका। 1520-21 में बाबर ने फिर एक बार सिंधु नदी को पार कर करके तथा आसानी से भीड़ा को और सियालकोट को कब्जे में ले लिया, जो हिंदुस्तान के दो द्वार थे। भीड़ा और सियालकोट हिंदुस्तान के दो द्वार थे। लाहौर भी उसकी झोली में आ गिरा। कंदहार से बगावत की खबर न आई होती तो वह और आगे बढ़ा होता। उसने कदम पीछे खींच लिए और डेढ़ साल की घेराबंदी के बाद कंदहार पर अधिकार कर लिया। इस तरह निश्चिंत होकर बाबर फिर एक बार भारत की ओर ध्यान देने की स्थिति में आ गया। लगभग यही समय था जब दौलत खान लोदी का एक प्रतिनिधि मंडल बाबर से मिला, जिसका नेतृत्व तो उसका बेटा दिलावर खान कर रहा था। उन्होंने बाबर को भारत आने का निमंत्रण दिया और सुझाया कि वह इब्राहिम लोदी को अपदस्थ करे क्योंकि वह निरंकुश था और उसको अपने अमीरों का समर्थन प्राप्त नहीं था। लगता है कि इसी समय राणा सांगा का भी एक संदेशवाहक भी बाबर को भारत पर आक्रमण का निमंत्रण देने के लिए पहुँचा। इन प्रतिनिधि इन प्रतिनिधि मंडलों ने बाबर को विश्वास दिला दिया कि स्वयं भारत न सही, पूरे पंजाब की विजय का अवसर आ चुका है। 1525 में बाबर जब पेशावर में था, उसे समाचार मिला कि दौलत खान लोदी ने फिर पाला बदल लिया है। उसने तीस हज़ार से चालीस हज़ार की सेना जमा कर ली थी। सियालकोट से बाबर के आमदनियों, सियालकोट से बाबर के आदमियों को निकाल फेंका था और लाहौर पर चढ़ा आ रहा था। बाबर के करीब आने पर दौलत खान लोदी की सेना तितर बितर हो गई। दौलत खान ने समर्पण कर दिया और क्षमादान पाया। इस तरह सिंध पार करने के तीन सप्ताह के अंदर बाबर पंजाब का स्वामी बन बैठा। पानीपत की लड़ाई पर चर्चा करते 20 अप्रैल 1526 की बात है। दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी से बाबर का टकराव अपरिहार्य हो गया और दिल्ली की ओर कूच करके बाबर ने इस, इसकी तैयारी की। बाबर से इब्राहिम लोदी का सामना पानीपत में हुआ। उसके पास एक लाख सैनिक और एक हज़ार हाथी थे। चूँकि भारतीय सेनाओं में आमतौर पर चाकरों के बड़े बड़े झुंड होते थे, इसलिए इब्राहिम लोदी की तरफ़ लड़ने वालों की संख्या इससे बहुत कम रही होगी। बाबर ने बारह हज़ार लोगों के साथ सिंधु नदी को पार किया था, लेकिन भारत में स्थित उसकी सेना के कारण और पंजाब में बाबर से हाथ मिलाने वाले हिंदुस्तानी कुलीनों और सैनिकों की बड़ी संख्या के कारण उसकी कतार बढ़ी। तो भी बाबर की सेना संख्या में कम थी।
बाबर ने अपनी स्थिति को मज़बूत करने के लिए सेना के एक भाग को तो पानीपत नगर में टिकाया, जहाँ बहुत से मकान थे, और दूसरे भाग को पेड़ों की डालियों और टहनियों से भरी एक खाई के ज़रिए सुरक्षा प्रदान की। सामने की ओर उसने गाड़ियों की एक बड़ी संख्या को आपस में बाँध दिया और वे एक प्रतिरक्षक दीवार का काम करने लगी। दो गाड़ियों के बीच वक्ष भीतियाँ यानी ब्रेस्ट वर्क्स बनाई गईं, जिन पर सैनिक अपनी बंदूकें टिकाकर गोली चला सकते थे। बाबर ने इस तरीके को उस्मानी यानी रूमी तरीका कहा है, क्योंकि ईरान के शाह इस्माइल के खिलाफ अपनी मशहूर जंग में उस्मानियों ने इसका प्रयोग किया था। बाबर ने उस्ताद अली और मुस्तफ़ा नामक दो उस्मानी उस्ताद तोपचियों की सेवा भी ली। बारूद का इस्तेमाल भारत में धीरे धीरे बढ़ रहा था। बाबर का कहना है कि किला भीड़ा पर हमले के लिए उसने सबसे पहले इसका प्रयोग किया था। लगता है कि भारत में बारूद का ज्ञान तो था, पर उत्तर भारत में बाबर के आगमन के बाद ही तोपों में इसका आम इस्तेमाल शुरू हुआ। बाबर की ठोस प्रतिरक्षा प्रणाली का ज्ञान इब्राहिम लोदी को नहीं था। लगता है उसे यह आशा थी कि बाबर गतिशील शैली में युद्ध लड़ेगा, जो मध्य एशिया वालों के लिए आम थी, कि वे तेज़ी से आगे बढ़े या ज़रूर ज़रूरत पड़ी तो पीछे हट गए। सात या आठ दिनों की झड़पों के बाद इब्राहिम लोदी की फौजें विनाशकारी युद्ध के लिए बाहर निकली। बाबर की शक्तिशाली स्थिति को देखकर वे हिचकिचाने लगी। अभी इब्राहिम लोदी अपनी सेना को पुनर्गठित कर रहा था कि बाबर की सेना के दोनों बाहरी छोर मुड़े और उन्होंने पीछे से पार्श्व और पीछे से इब्राहिम की सेनाओं पर आक्रमण कर दिया। बाबर के तोपचियों ने सामने से अपनी तोपों का अच्छा उपयोग किया, लेकिन बाबर अपनी विजय का श्रेय एक बड़ी सीमा तक अपने तीरंदाजों को देता है। अजीब बात यह है कि वह इब्राहिम के हाथियों का कम ही ज़िक्र करता है। लगता है कि इब्राहिम को उनके उपयोग का अवसर नहीं मिला। इन शुरुआती धक्कों के बावजूद इब्राहिम की सेना बहादुरी से लड़ी। लड़ाई के दो या तीन घंटों तक लड़ाई दो या तीन घंटों तक जारी रही। इब्राहिम लोदी अंत तक लड़ा और पाँच हज़ार से छः हज़ार सैनिकों उसके इर्द गिर्द रहे। पाँच से छः हज़ार सैनिक इब्राहिम लोदी के आसपास रहे। अनुमान है कि इस लड़ाई में उसके अलावा उसके पंद्रह हज़ार से अधिक सैनिक मारे गए। तो इब्राहिम लोदी की मौत हो गई, साथ में उसके पंद्रह हज़ार से ज़्यादा सैनिक भी मारे गए। पानीपत की लड़ाई को भारतीय इतिहास की निर्णायक लड़ाइयों में से एक माना जाता है। इस लड़ाई ने लोदी सत्ता की कमर तोड़ दी और दिल्ली और आगरा तक का पूरा क्षेत्र बाबर के अधीन कर दिया।
आगरा में इब्राहिम लोदी के जमा किए हुए खजाने ने बाबर की वित्तीय कठिनाइयों को कम किया। अब जौनपुर तक का समृद्ध क्षेत्र बाबर के सामने खाली पड़ा था, लेकिन बाबर को इस क्षेत्र पर अपनी पकड़ मज़बूत करने से पहले दो सख्त लड़ाइयाँ लड़नी पड़ी। एक तो मेवाड़ के राणा सांगा के खिलाफ और दूसरी पूर्वी अफगानों के खिलाफ। इस दृष्टि से देखें तो राजनीति के क्षेत्र में पानीपत की लड़ाई उतनी निर्णायक नहीं थी जितनी कही जाती है। उसका वास्तविक महत्व इस तथ्य में है कि उसने उत्तर भारत में वर्चस्व के संघर्ष का एक नया चरण आरंभ किया। पानीपत की विजय के बाद बाबर के सामने अनेक कठिनाइयाँ आईं। उसके बेग भारत में एक लंबी मुहिम के लिए तैयार न थे। गर्मी का मौसम शुरू होने के साथ उसकी चिंताएँ बढ़ गईं। वे अपने घरों से दूर एक अजनबी और दुश्मन के क्षेत्र में थे। बाबर कहता है कि भारत के लोगों ने उल्लेखनीय शत्रुता का प्रदर्शन किया और मुगल सेनाओं के पास आने पर वे गाँव छोड़कर भाग जाते थे। ज़ाहिर है कि तैमूर ने नगरों और गाँवों को जिस तरह लूटा और तबाह किया, उसकी यादें अभी भी उसके दिमाग में बनी हुई थी। बाबर जानता था कि केवल भारतीय संसाधनों के बल पर ही चलकर वह एक मज़बूत साम्राज्य बना सकेगा और अपने बेगों को संतुष्ट कर सकेगा। अपनी तुजुक में वह लिखता है, तुजुक बाबरी, अपनी तुजुक में वह लिखता है, नहीं, हमारे लिए काबुल की गरीबी फिर नहीं। इस तरह उसने एक पक्का रुख अपनाया। भारत में अपने ठहरने के इरादे का ऐलान किया और अपने अनेक बेगों को जो काबुल वापस जाना चाहते थे, इसकी इजाज़त दे दी। इससे माहौल फ़ौरन साफ हो गया, पर इससे राणा सांगा की दुश्मनी भी मोल लेनी पड़ी, जिसने बाबर के साथ निपटारे की तैयारी शुरू कर दी थी। खानवा की लड़ाई की चर्चा करते हैं। पूर्वी राजस्थान और मालवा पर वर्चस्व के लिए राणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बढ़ते टकराव का उल्लेख किया जा चुका है। मालवा के महमूद खलजी को हराने के बाद राणा का प्रभाव क्षेत्र धीरे धीरे आगरा के पड़ोस की एक छोटी सी नदी पीलिया खार पीलिया खार तक बढ़ चुका था। सिंधु गंगा वादी में बाबर के साम्राज्य की स्थापना राणा सांगा के लिए चुनौती थी, इसलिए राणा सांगा ने बाबर को निकाल बाहर करने या कम से कम पंजाब तक सीमित कर देने की तैयारी शुरू कर दी। बाबर ने राणा सांगा पर समझौता तोड़ने का आरोप लगाया। वह कहता है कि उसे सांगा ने भारत बुलाया था और इब्राहिम लोदी के खिलाफ उसका साथ देने का वादा किया था, पर जब बाबर दिल्ली और आगरा जीतना चाहता था तो राणा सांगा ने कोई कोशिश नहीं की। सांगा ने ठीक ठीक क्या वादा किया था हमें नहीं पता। हो सकता है कि उसे युद्ध का लंबा हो सकता है कि उसे युद्ध की लंबा खींचने की आशंका रही हो।
जिसके दौरान सांगा अपने मनचाहे क्षेत्रों पर कब्जा कर सके, या हो सकता है उसे यह आशा रही हो कि तैमूर की तरह बाबर भी दिल्ली को लूटने और लोदियों को कमज़ोर करने के बाद वापस चला जाएगा। बाबर के भारत में ठहरने के फैसले ने स्थिति को पूरी तरह बदल कर रख दिया। इब्राहिम लोदी के छोटे भाई महमूद लोदी समेत अनेक अफगानों ने राणा सांगा का साथ इस आशा से दिया कि यदि सांगा जीत जाता है तो उन्हें दिल्ली का तख्त वापस मिल जाएगा। मेवात के शासक हसन खान मेवाती ने भी सांगा का साथ अपने भाग्य नत्थी कर दिया। लगभग सभी प्रमुख राजपूत शासकों ने राणा सांगा के लिए अपने दस्ते भेजे। राणा सांगा की प्रतिष्ठा तथा बयाना जैसी कुछ बाहरी मुगल चौकियों के खिलाफ उसकी आरंभिक सफलता ने बाबर के सैनिकों को हतोत्साहित कर दिया। उन्हें तैयार करने के लिए बाबर ने सांगा विरोधी जंग को जिहाद करार दे दिया। युद्ध से ठीक पहले उसने शराब की तमाम बोतलों और घड़ों को यह दिखाने के लिए तोड़ दिया कि वह कितना पक्का मुसलमान था। उसने अपनी पूरी सल्तनत में शराब की खरीद बिक्री पर रोक लगा दी तथा मुसलमानों पर सीमा शुल्क समाप्त कर दिया। सावधानी से एक स्थान चुनकर बाबर ने आगरा से कोई 40 किलोमीटर दूर खानवा को अपना ठिकाना बनाया। यहाँ भी उसने पानीपत की तरह बाहरी प्रतिरक्षा के रूप में अनेक गाड़ियों को आपस में बांधा और दोहरी सुरक्षा के लिए सामने खाई खुदवा दी। प्रतिरक्षा में बंदूकचियों के गोली चलाने और पहियादारी तिपाइयों के पीछे पीछे बढ़ने के लिए स्थान खाली छोड़ने, छोड़े गए। खानवा की लड़ाई 1527 बहुत भयानक रही। बाबर के अनुसार राणा सांगा की फौज दो लाख से ऊपर थी। इसमें दस हज़ार अफगान सवार थे और हसन खान मेवाती ने भी इतनी ही सेना भेजी थी। हमेशा की तरह इन आंकड़ों में भी कुछ अतिशयोक्ति संभव है। हालाँकि बाबरी सेना की संख्या निश्चित ही कम थी। सांगा ने बाबर के दाएँ बाजू पर भयानक हमले किए और उसे लगभग काट ही डाला, पर मुगल तोपों ने राणा की सेना का भारी संहार किया और धीरे धीरे सांगा की सेना पीछे धकेल दी गई। इसी समय बाबर ने अपने केंद्र भाग के सैनिकों को, जो अपने तिपाहियों के पीछे पनाह लिए हुए थे, आक्रमण का आदेश दिया। जंजीर में बंधी गाड़ियों के पीछे से तोपखाना भी बाहर आ गया। पानीपत की तरह बाबर के पार्श्व वाले दस्ते ने, जो बगल और पीछे से हमला करते थे, अपना खेल दिखाया। सांगा की फौज पूरी तरीके से घिर गई और भयंकर मारकाट के बाद पराजित हो गई। इस तरह खानवा की लड़ाई पानीपत की लड़ाई की तरह लगभग एक नकल की जैसी थी। स्पष्ट है कि इब्राहिम लोदी की पराजय से राणा सांगा ने कुछ भी नहीं सीखा था।
और ना ही बाबर की रणनीति का अध्ययन किया था। जैसे कि बाबर ने अपने संस्मरण में लिखा है कि कुछ हिंदुस्तानी तलवारबाज भले ही हों, पर अधिकांश तो सैन्य तौर तरीकों, स्थितियों और रणनीतियों से अनजान और अकुशल हैं। राणा सांगा बच निकला और वह बाबर से टकराने और वह बाबर से फिर टकराना चाहता था, पर उसके अपने ही कुलीनों ने उसे जहर दे करके मार दिया, जो एक जो ऐसे किसी भी कदम को खतरनाक और आत्मघाती समझते थे। इस तरह राजस्थान के सबसे शूरवीर योद्धा की मृत्यु हो गई। सांगा की मौत के बाद और सांगा की मौत से आगरा तक फैले एकीकृत राजस्थान को, के सपने को गहरा धक्का लगा। तो सांगा का, सांगा की यह सोच थी कि पूरा एक एकीकृत राजस्थान बनना चाहिए जो आगरा तक फैला हो। तो उस सोच को सांगा की मौत ने पूरी तरीके से चकनाचूर कर दिया। खानवा की लड़ाई ने दिल्ली आगरा क्षेत्र में बाबर की स्थिति को सुरक्षित बना दिया। आगरा के पूरब में ग्वालियर, धौलपुर आदि किलों की एक श्रृंखला को जीतकर बाबर ने अपनी स्थिति को और मज़बूत बनाया। उसने हसन खान मेवाती से अलवर का एक बहुत बड़ा हिस्सा छीन लिया। फिर उसने मालवा के चंदेरी के मेदिनी राय के खिलाफ एक अभियान चलाया। राजपूत प्रतिरक्षक जब एक एक करके कट मरे और उनकी स्त्री स्त्रियों ने जौहर के द्वारा अपना जीवन समाप्त कर दिया तो चंदेरी पर भी उसका अधिकार हो गया। पूर्वी उत्तर प्रदेश में अफगानों की बढ़ती सरगर्मियों की खबर सुनकर बाबर को इस क्षेत्र में अपने अभियानों की योजना को ठप करना पड़ा। अब बात करते हैं अफगानों की। हालाँकि अफगानों को करारी हार का सामना करना पड़ा था, पर वे मुगल शासन से समझौता करने के लिए तैयार न थे। पूर्वी उत्तर प्रदेश अभी भी ऐसे अफगान सरदारों के वर्चस्व में था, जिन्होंने बाबर की अधीनता को तो स्वीकार कर ली थी, पर उसे उखाड़ फेंकने के लिए वे हमेशा तैयार थे। अफगान सरदारों को बंगाल का शासक नुसरत शाह नुसरत शाह शह दे रहा था, जिसने अपनी एक बेटी इब्राहिम लोदी से ब्याही थी। इससे पहले अफगान पूर्वी उत्तर प्रदेश से मुगल हाकिमों को भगाकर कन्नौज तक पहुँच चुके थे, पर एक लोकप्रिय नेता की कमी उनकी सबसे बड़ी कमजोरी थी। कुछ समय बाद इब्राहिम लोदी का भाई महमूद लोदी, जो खानवा में बाबर के खिलाफ लड़ चुका था, बिहार जा पहुँचा। अफगानों ने अपना नेता के रूप में उसका स्वागत किया और उसके अंतर्गत शक्ति अर्जित करने में जुट गए। यह ऐसा खतरा था जिसकी बाबर उपेक्षा नहीं कर सकता था। मालवा से सीधे कन्नौज जाकर उसने एक तीखी लड़ाई में अफगानों को हराया और जौनपुर तक के क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। फिर वह आगरा पलटा, पर इस क्षेत्र में स्थिति डावाडोल बनी रही। एक स्थायी हल निकालने के लिए पंद्रह के आरंभ में वह आगरा से पूरब की ओर चला। बनारस के पास गंगा पार करके उसने उसकी और घाघरा के संगम पर।
अफगानों और बंगाल के नुसरत शाह की संयुक्त सेना का सामना किया। हालाँकि बाबर ने नदी को पार करके बंगाल की और अफगान सेनाओं की, अफगान सेनाओं को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया, पर वह कोई निर्णायक विजय न पा सका। बीमार और मध्य एशिया की स्थिति के बारे में चिंतित बाबर ने अफगानों से समझौते का निश्चय किया। उसने बिहार पर अपनी थोड़ी बहुत प्रभुता का दावा जताया, पर इस प्रदेश के अधिकांश इलाकों को उसने अफगान सरदारों के अधिकार में ही रहने दिया। उसने बंगाल के नुसरत शाह से भी संधि कर ली, एक संधि कर ली। बाबर जानता था कि अफगान समस्या अभी हल नहीं हुई है। बिहार को संभाले बिना पूर्वी उत्तर प्रदेश में अफगानों की समस्या को हल नहीं किया जा सकता, बल्कि बंगाल तक फैल सकती थी वह समस्या। समस्या बंगाल तक फैल सकती थी। इस तरह लंबी मुहिम और समय की आवश्यकता थी। इस समस्याओं में ना उलझने का फैसला करके बाबर आगरा लौट आया। कुछ ही समय बाद बाबर काबुल जाते हुए लाहौर के पास चल बसा। अब बात करते भारत में बाबर के आगमन के महत्व के बारे में। बाबर, भारत में बाबर का आगमन अनेक दृष्टियों से महत्वपूर्ण था। जब भारत में आया बाबर तो भारत में इब्राहिम लोदी का शासन था, राजस्थान में राणा सांगा थे और भारत की स्थिति इतनी मज़बूत नहीं थी इब्राहिम लोदी के शासन में। इब्राहिम लोदी का साम्राज्य सिकंदर सिकंदर लोदी के साम्राज्य जितना प्रभावशाली नहीं था। इसलिए भारत में बाबर के आगमन से अनेक दृष्टियों इस तरह बा, बाबर का भारत में आगमन अनेक दृष्टि में महत्वपूर्ण माना जाता था। कुषाण साम्राज्य के पतन के बाद काबुल और कंदहार पहली बार उत्तर भारत पर आधारित एक साम्राज्य के अभिन्न अंग थे। ये क्षेत्र भा, भारत पर आक्रमण के लिए हमेशा एक तैयारी के मैदान जैसा काम करते आए थे। इसलिए उन पर अधिकार जमा कर बाबर और उसके उत्तराधिकारियों ने लगभग 200 वर्षों तक भारत को बाहरी हमलों से सुरक्षित रखा। आर्थिक दृष्टि से भी काबुल और कंदहार के नियंत्रण ने भारत के विदेशी व्यापार को बल पहुँचाया, क्योंकि ये दो नग, नगर पूरब में चीन और पश्चिम में भूमध्य सागरीय बंदरगाहों तक जाने वाले काफिलों के प्रस्थान बिंदु होते थे। इस तरह एशिया पार के विशाल व्यापार में भारत की हिस्सेदारी बढ़ी। मध्य और पश्चिमी एशिया की राजनीतिक स्थिति कुल मिलाकर शांति और स्थायित्व की स्थिति थी। हालाँकि युद्ध और खून खराबे होते रहते थे। इस स्थिति में मध्य एशिया के मामलों में एकजुट भारत का आर्थिक और कूटनीतिक हस्तक्षेप लाजमी तौर पर पहले से बढ़ा। बाबर और उत्तराधिकारियों की हार्दिक इच्छा अपने वतन फरगना को फिर से पाने की थी। इस कारण भी भारत मध्य एशिया के विकास क्रमों पर गहरी नज़र रखता रहा। इस तरह तेरहवीं सदी के तुर्की सुल्तान के काल के विपरीत भारत को अभी महाद्वीपीय एशिया की राजनीति का अभिन्न अंग माना जाने लगा। उत्तर भारत में बाबर ने लोधियों और राणा सांगा के नेतृत्व वाले राजपूत महासंघ की शक्ति को चूर कर दिया। इस तरह उसने इस क्षेत्र में मौजूद शक्ति संतुलन को भंग कर दिया। यह एक अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना की दिशा में बड़ा कदम था, पर इसको अंजाम देने से पहले और भी अनेक शर्तों को पूरा किया जाना आवश्यक था। बाबर ने भारत को युद्ध की नई शैली से परिचित कराया। भारत में बारूद का ज्ञान तो पहले भी था, पर बाबर ने दिखाया कि तोपखाना और सवार सेना का कुशल समन्वय क्या क्या कर सकता है। उसकी जीतों के कारण, उसकी जीतों के कारण भारत में बारूद और तोप तेज़ी से लोकप्रिय हुए। चूँकि तोपखाना रखना बहुत खर्चीला होता था, इसलिए इसका इस्तेमाल सिर्फ़ वही शासक कर सकते थे जिनके पास पर्याप्त संसाधन हो। इस तरह छोटे रजवाड़ों का युग समाप्त हो गया। अपनी नई सैन्य विधियों और अपने निजी आचरण के द्वारा बाबर ने फिरोज तुगलक की मौत के बाद से ही कम होती जा रही ताज की प्रतिष्ठा को पुनः बहाल किया। हालाँकि सिकंदर लोदी और इब्राहिम लोदी ने ताज की प्रतिष्ठा बहाल करने की कोशिश की थी, पर स्वतंत्रता और समानता के अफगान विचारों के कारण इसमें आंशिक सफलता ही मिली थी। बाबर की प्रतिष्ठा एशिया के दो सबसे मशहूर योद्धाओं चंगेज और तैमूर के वंशज के रूप में थी। इसलिए उसका कोई भी अमीर ना तो उसकी बराबरी का दावा कर सकता था और ना ही उसके तख्त की कामना कर सकता था। उसकी स्थिति को चुनौती अगर मिलती तो किसी तैमूरी शासक या उसके वंशज से ही मिलती। बाबर के निजी गुणों ने उस, उसे उसके बेगों का प्यारा बनाया। वह हमेशा अपने सैनिकों के साथ मुसीबतें झेलने को तैयार रहता था। एक बार कड़कड़ाते जाड़े में बाबर काबुल लौट आ रहा था, लौट रहा था। बर्फ़ इतनी गहरी थी कि घोड़े उसमें फंस जाते और सैनिक दलों को बर्फ़ को कूटना पड़ता जिससे कि घोड़े गुजर सके। बिना हिचक बाबर भी इस कमर तोड़ काम में जुट गया। बाबर को ऐसा करता देखकर उसके बेग भी इस काम में शामिल हो गए। बाबर शराब और अच्छी सोहबत का शौकीन था। खुद उसकी सोहबत भी बड़ी खुशदिल होती थी। साथ ही वह कठोर अनुशासनवादी और सख्त काम लेने वाला भी था। वह अपने बेगों का बहुत ध्यान रखता था और जब तक वे बेवफाई नहीं करते थे, उनके अनेक दोषों को वह नज़रअंदाज करता, कर देता था।
वह अपने अफगान और भारतीय अमीरों के प्रति भी वही यही रवैया अपनाने को तैयार रहता था, लेकिन उसके स्वभाव में कुछ बेरहमी भी थी, जो संभवतः उसे पूर्वजों से मिली थी। अनेक अवसरों पर उसने अपने विरोधियों की खोपड़ियों की मीनारें बनाई, लेकिन निजी बेरहमी की इन तथा ऐसी ही दूसरी मिसालों को उस निर्मम दौर के संदर्भ में देखना होगा जिसमें बाबर रह रहा था। बाबर रूढ़िवादी सुन्नी था, पर वह धर्मांध नहीं था, न ही वह इस्लाम के धर्मांचियों या धर्माचार्यों से प्रेरित होता था। जब ईरान और तूरान में शियों और सुन्नियों के बीच भयानक पंथगत लड़ाइयाँ होती थीं, तब भी उसका दरबार धार्मिक और पंथिक टकरावों से मुक्त था। उसने सांगा से लड़ाई को जिहाद ठहराया और जीतने के बाद गाजी की उपाधि धारण की, पर इसकी स्पष्ट रूप पर इसकी स्पष्ट रूप से राजनीतिक कारण थे। यद्यपि उसका काल युद्धों का काल था, पर मंदिरों के विध्वंस की कुछ ही मिसालें मिलती हैं। इसका कोई प्रमाण नहीं है कि स्थानीय सूबेदारों द्वारा संभल और अयोध्या में बनवाई गई मस्जिदें हिंदू मंदिरों को तोड़कर बनवाई गई थी। शायद उन्होंने कुछ मौजूदा मस्जिदों की मरम्मत कराई और फिर उन पर बाबर के सम्मान में शिलालेख लगवा दिए। फारसी और अरबी में बाबर का पूरा दखल था। उसे तुर्की भाषा के, जो उसकी मातृभाषा थी, दो सबसे मशहूर लेखकों में गिना जाता है। गद्य लेखन में उसका कोई सानी नहीं है तथा उसका सुप्रसिद्ध संस्मरण तुजुक बाबरी बाबरनामा विश्व साहित्य की अद्वितीय कृतियों में से एक मानी जाती है। उसकी दूसरी रचनाओं में से एक मसनवी तथा एक सुप्रसिद्ध सूफी ग्रंथ का तुर्की अनुवाद शामिल है। वह अपने समय के प्रसिद्ध कवियों और कलाकारों के संपर्क में था तथा अपनी तुजुक में अप, उनकी कृतियों का वर्णन भी करता था। वह प्रकृति प्रेमी था और उसने खासे विस्तार के साथ भारत की वनस्पतियों और यहाँ के प्राणियों का वर्णन किया है। उसने बहते पानी से युक्त अनेक सुंदर बाग लगवाए और इस तरह उसने बागवानी की एक परंपरा कायम की। बाबर ने राज्य की एक नई धारणा सामने रखी जो ताज की शक्ति और प्रतिष्ठा, धार्मिक और पंथिक कट्टरता के त्याग तथा संस्कृति और ललित कलाओं के प्रोत्साहन पर आधारित थी। इस तरह वह अपने उत्तराधिकारियों के लिए एक उदाहरण छोड़ गया और उनके लिए एक निश्चित दिशा निर्दिष्ट कर गया। हुमायूं की गुजरात विजय तेईस साल की युवावस्था में हुमायूं दिसंबर 1530 में बाबर का उत्तराधिकारी बना। उसे बाबर की छोड़ी हुई अनेक समस्याओं से जूझना पड़ा। प्रशासन में पुख्तगी अभी नहीं आई थी। राज्य की वित्तीय स्थिति डावाडोल थी और अफगान अभी अधीन नहीं हुए थे तथा भारत से मुगलों को निकाल बाहर करने की आशा पाले हुए थे। अंतिम समस्या थी सभी भाइयों में साम्राज्य को बांटने की तैमूरी परंपरा की।
बाबर ने हुमायूं को अपने भाइयों के साथ उदारतापूर्वक व्यवहार करने की सलाह दी थी, लेकिन वह नवजात मुगल साम्राज्य के विभाजन के पक्ष में न था, जो विनाशकारी हो सकता था। हुमायूं जब आगरा के तख्त पर बैठा तो काबुल और कंदहार साम्राज्य में शामिल थे, पर हिंदुकुश पर्वतों से परे बदख्शां पर नियंत्रण ढीला ढाला ही था। काबुल और कंदहार हुमायूं के छोटे भाई कामरान की निगरानी निगरानी में थे और उसका मानना था कि उसकी निगरानी में उनका रहना स्वाभाविक ही था। पर कामरान गरीबी के मारे हुए इन क्षेत्रों से संतुष्ट न था, इसलिए उसने लाहौर और मुल्तान की ओर कूच किया और उन पर अधिकार कर लिया। हुमायूं कहीं और व्यस्त था और वह एक गृहयुद्ध भी आरंभ नहीं करना चाहता था, इसलिए उसके पास इसे मान लेने के अलावा कोई विकल्प भी नहीं था। कामरान ने हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर ली और जब भी आवश्यकता हो उसकी सहायता का वचन दिया। कामरान की कार्रवाई ने यह आशंका पैदा कर दी कि हुमायूं के दूसरे भाई भी जब भी कभी अवसर पाएँगे यही रास्ता अपनाएँगे। लेकिन कामरान को पंजाब और मुल्तान देने का तात्कालिक लाभ यह हुआ कि अपनी पश्चिमी सीमाओं की चिंता किए बगैर हुमायूं पूर्वी भागों पर ध्यान देने के लिए मुक्त हो गया। इन बातों के अलावा हुमायूं को पूरब में अफगानों की तेज़ी से बढ़ती हुई शक्ति और गुजरात के शासक बहादुर शाह की बढ़ती महत्वाकांक्षा का भी सामना करना पड़ा। आरंभ में हुमायूं का विचार यह था कि अफगान खतरा इन दोनों से कहीं अधिक गंभीर है। 1532 में दोराहा नामक एक स्थान पर उसने उन अफगान सेनाओं को हराया जिन्होंने बिहार को जीता था और पूर्वी उत्तर प्रदेश में जौनपुर को तहस नहस कर डाला था। इस सफलता के बाद हुमायूं ने चुनार पर घेरा डाला। यह शक्तिशाली किला आगरा और पूरब के बीच के राज और स्थल मार्ग तथा जल मार्ग को नियंत्रित करता था तथा पूर्वी भारत का द्वार कहलाता था। हाल ही में वह अफगान सरदार शेर खान के अधिकार में आया था, जो अफगान सरदारों में सबसे अधिक शक्तिशाली बन चुका था। चुनार की घेराबंदी को जब चार माह हो चुके थे तो शेर खान ने हुमायूं को मना लिया कि किला उसी के हाथों में रहने दिया जाए। बदले में उसने मुगलों का वफादार रहने का वादा किया और जमानत के तौर पर अपने बेटे को हुमायूं के पास भेजा। हुमायूं ने यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया क्योंकि उसे आगरा वापसी की चिंता थी। गुजरात में बहादुर शाह की शक्ति की तीव्र वृद्धि ने और आगरा से लगे क्षेत्रों में उसकी सरगर्मियों ने हुमायूं को चिंतित कर दिया था। वह किसी अमीर की कमान में चुनार का घेरा जारी रखने को तैयार न था, क्योंकि इसका मतलब अपनी सेना को बांटना होता। बहादुर शाह, जो लगभग हुमायूं की उम्र का था, एक योग्य और महत्वाकांक्षी शासक था। 1526 में गद्दी पर बैठने के बाद उसने पहले मालवा को जीता और फिर उसने राजस्थान का रुख करके चित्तौड़ पर घेरा डालकर राजपूतों के प्रतिरोध को छिन्न भिन्न कर दिया। बाद की कुछ कथाओं के अनुसार इसी समय राणा सांगा की विधवा रानी कर्णावती ने हुमायूं को राखी भेजकर उसकी मदद मांगी और हुमायूं ने सूरवीरों की तरह उसका प्रत्युत्तर दिया।
किसी तत्कालीन लेखक ने इस कथा का ज़िक्र नहीं किया है और हो सकता है कि यह सच भी ना हो, लेकिन इतना अवश्य सच है कि हुमायूं आगरा से ग्वालियर पहुँच गया और मुगल हस्तक्षेप के डर से बहादुर शाह ने राणा से एक संधि कर ली, जिसके अनुसार नकदी और वस्तु के रूप में भारी हर्जाना लेकर किला राणा के पास रहने दिया। अगले डेढ़ साल के दौरान हुमायूं ने दिल्ली में एक नया शहर बसाने में अपना समय लगाया। इसे उसने दीन पनाह नाम दिया। इस काल में उसने शानदार भोजों और समारोहों का आयोजन किया। हुमायूं पर आरोप लगाया गया कि पूरब में शेर खान जब बराबर अपनी शक्ति बढ़ा रहा था, तब उसने इन कार्यकलापों में अपना कीमती समय बर्बाद किया। यह भी कहा गया कि हुमायूं की निष्क्रियता का कारण उसकी अफीम खाने की आदत थी। इसमें से कोई भी आरोप पूरी तरह सच नहीं है। शराब छोड़ने के बाद बाबर ने अफीम का सेवन जारी रखा था। हुमायूं कभी कभी शराब की जगह या उसके साथ अफीम खाता था और यही उसकी बहुत से अमीर, यही उसके बहुत से अमीर करते थे। पर अफीम का आदि न बाबर था न हुमायूं। दीन पनाह बसाने का उद्देश्य दोस्तों और दुश्मनों पर एक समान रौब डालना था। इसका मकसद यह भी था कि अगर आगरा पर बहादुर शाह का खतरा मंडराए तो यह दूसरी राजधानी का काम कर सके। बहादुर शाह इस बीच अजमेर को जीत चुका था और उसके पूर्वी राज और उसने पूर्वी राजस्थान को रौंद डाला था। बहादुर शाह हुमायूं की बहादुर शाह हुमायूं के लिए कहीं बड़ा खतरा था। उसने अपने दरबार को उन सबका शरण स्थल बना दिया जो मुगलों से डरते या नफरत करते थे। उसने फिर चित्तौड़ का घेरा कर डाला और साथ ही इब्राहिम लोदी के चचेरे भाई तातार खान को हथियारों और सैनिकों की मदद दी। तय हुआ कि उत्तर और पूरब में ध्यान बटाया जाए तथा तातार खान चालीस हज़ार की सेना के साथ आगरा पर आक्रमण करे। हुमायूं ने तातार खान की चुनौती को आसानी से मात दे दी। मुगलों के सामने आने पर अफगान सैनिक बिखर गए। तातार खान हारा और मार डाला गया। बहादुर शाह के खतरे को हमेशा के लिए मिटाने के वास्ते हुमायूं ने अब मालवा पर हमला किया। इसके बाद के संघर्ष में हुमायूं ने अच्छे खासे सैन्य कौशल और उल्लेखनीय निजी शौर्य का परिचय दिया। बहादुर शाह मुगलों का सामना करने का साहस न कर सका। उसने चित्तौड़ को छोड़ दिया, जिस पर वह अधिकार कर चुका था और मंदसौर के पास स्वयं को एक खेमे में किला बंद किया। लेकिन हुमायूं की सावधानी भरी रणनीति ने उसे अपने साजे, सारे साज सामान को छोड़कर मांडू जाने पर मजबूर कर दिया। हुमायूं सरगर्मी से उसका पीछा करता रहा। उसने मांडू के किले पर घेरा डाला और किसी खास विरोध के बिना उसे जीत लिया। बहादुर शाह मांडू से भागकर चांपानेर चला गया।
एक छोटा सा दल एक ऐसे रास्ते से जिसे अगम्य समझा जाता था, चांपानेर के किले की दीवार पर चढ़ गया। हुमायूं दीवार पर चढ़ने वाला इकतालीसवां व्यक्ति था। बहादुर शाह अब भागकर अहमदाबाद और अंत में काठियावाड़ जा पहुँचा। इस तरह मालवा और गुजरात जैसे समृद्ध प्रांत तथा गुजरात के शासकों द्वारा मांडू और चांपानेर में जमा किए गए भारी खजाने भी हुमायूं के हाथ आ गए। गुजरात और मालवा जितनी जल्दी, जितनी जल्द हाथ आए, उतनी ही जल्द निकल भी गए। गुजरात को जीतने के बाद हुमायूं ने उसे अपने छोटे भाई अस्करी के नियंत्रण में दे दिया। फिर वह मांडू चला गया और जिसकी केंद्रीय स्थिति थी, फिर वह मांडू चला गया जिसकी केंद्रीय स्थिति थी और जहाँ से चारों ओर नज़र रखना आसान था। वहाँ, वह वहाँ उम्दा जलवायु का आनंद लेने लगा। एक प्रमुख समस्या गुजराती शासक या गुजराती शासन से जनता के गहरे लगाव की थी। अस्करीन, अस्करी जो था वो अनुभवहीन था और मुगल अमीर आपस में बटे हुए थे। जनता के विद्रोहों की एक श्रृंखला, बहादुर शाह के अमीर की सैन्य कार्रवाइयों और तेज़ी से बहादुर शाह की शक्ति के पुनरुत्थान ने अस्करी के हाथ पाँव फुला दिए। उसने चांपानेर का सहारा चाहा पर उसे किलादार से कोई सहायता नहीं मिली, जो उसके इरादों के बारे में आशंकित था। इसलिए अस्करी ने आगरा लौटने का फैसला किया। इससे तत्काल यह डर पैदा हो गया कि वह हुमायूं को आगरा से बेदखल करने या अपने लिए एक अलग साम्राज्य बनाने का प्रयास कर सकता है। कोई जोखिम मोल न लेकर हुमायूं ने मालवा को छोड़ दिया और सैनिकों को बलात् चला चला कर अस्करी के पीछे भगा, अस्करी के पीछे भागा। उसने अस्करी को राजस्थान में जा पकड़ा। दोनों भाइयों में सुलह हुई और वे वापस आगरा लौटे। इस बीच गुजरात और मालवा दोनों हाथ से निकल गए थे। गुजरात की मुहिम पूरी तरह असफल नहीं रही। इस मुहिम के कारण मुगलों का इलाका तो नहीं बढ़ा, पर मुगलों के लिए बहादुर शाह का खतरा हमेशा के लिए मिट गया। हुमायूं अब इस हाल में आ गया कि शेर खान और अफगानों के खिलाफ पूरी शक्ति लगा सके। कुछ ही समय बाद अपने एक जहाज़ पर पुर्तगालियों से हुई मुठभेड़ में बहादुर शाह डूब मरा। इसके साथ गुजरात की ओर से जो रहा सहा खतरा था, वह भी जाता रहा। शेर खान से टकराव, हुमायूं के मालवा अभियान, फरवरी 1535 से फरवरी 1537 तक के दौरान शेर खान ने अपनी स्थिति और मज़बूत बना ली। उसने अपने को बिहार का निर्विवाद स्वामी भी बना लिया। दूर पास के अफगान उसके इर्द गिर्द जमा हो गए। यूँ तो वह मुगलों से वफादारी जतलाता रहा, पर भारत से मुगलों को निकालने की सुव्यवस्थित योजनाएँ भी बनाता रहा। बहादुर शाह से उसका गहरा संपर्क था, जो भारी अनुदान देकर उसकी सहायता करता रहा।
इन संसाधनों के बल पर उसने एक बड़ी और कार्यकुशल सेना तैयार कर ली, जिसमें 1200 हाथी थे। हुमायूं की आगरा वापसी के कुछ ही समय बाद उसने इस सेना की का उपयोग बंगाल के सुल्तान को हराने और उसे तेरह लाख दीनार स्वर्ण मुद्रा का हर्जाना देने पर मजबूर करने के लिए किया। एक नई सेना तैयार करके हुमायूं ने शेर खान के खिलाफ कूच किया और साल के अंतिम भाग में चुनार को घेर लिया। हुमायूं का विचार था कि ऐसे शक्तिशाली गढ़ को जो उसकी संचार व्यवस्था को भंग कर सकता हो, पीछे छोड़ देना खतरनाक होगा, लेकिन अफगान किले की जमकर रक्षा कर रहे थे। उस्ताद तोपची रूमी खान की बेहतरीन कोशिशों के बावजूद उस पर अधिकार पाने में हुमायूं को छह महीने लग गए। इस बीच शेर खान ने धोखे से रोहतास के मज़बूत किले पर अधिकार कर लिया, जहाँ वह अपने परिवार को सुरक्षित छोड़ सकता था। फिर उसने दूसरी बार बंगाल पर आक्रमण किया और उसे राजधानी गौड़ पर और उसकी राजधानी गौड़ पर अधिकार कर लिया। इस तरह शेर खान ने हुमायूं को पूरी तरह छकाया। हुमायूं को यह महसूस कर लेने, लेना चाहिए था कि और भी सावधानी से तैयारी किए बिना वह शेर खान की, शेर खान को फौजी चुनौती नहीं दे सकता। इस तरह शेर खान ने हुमायूं को पूरी तरह छकाया। हुमायूं को यह महसूस कर लेना चाहिए था कि और भी सावधानी से तैयारी किए बिना वह शेर खान को फौजी चुनौती नहीं दे सकता। पर हुमायूं अपने सामने मौजूद राजनीतिक और सैन्य स्थिति को समझने में असमर्थ रहा। गौड़ पर विजय के बाद शेर खान ने हुमायूं के पास प्रस्ताव भेजा कि अगर बंगाल को उसके अधिकार में रहने दिया जाए तो वह बिहार को हुमायूं को सौंप देगा और सालाना दस लाख दीनार का खिराज देगा। पर हुमायूं बंगाल को शेर खान के लिए छोड़ने को तैयार न था। बंगाल सोने की धरती था, वस्तुओं के उत्पादन में समृद्ध था और विदेशी व्यापार का केंद्र था। इसके अलावा बंगाल के सुल्तान ने जो घायल होकर हुमायूं के लश्कर में पहुँच चुका था, यह बतलाया कि शेर खान का प्रतिरोध अभी भी जारी था। इस, इन सभी कारणों से हुमायूं ने शेर खान का प्रस्ताव ठुकरा दिया और बंगाल में मुहिम चलाने का फैसला किया। जल्दी बंगाल का शासक अपने जख्मों के कारण चल बसा। इस तरह हुमायूं को बंगाल की मुहिम अकेले चलानी पड़ी। बंगाल में हुमायूं का अभियान उस विनाश की प्रस्तावना था जो लगभग साल भर बाद उसकी सेना पर चौसा में टूटा। शेर खान बंगाल छोड़कर दक्षिण बिहार में था। उसने बिना किसी विरोध के हुमायूं को बंगाल में घुसने दिया, जिससे वह, जिससे कि वह उसकी संचार व्यवस्था भंग करके उसे बंगाल की चूहेदानी में फंसा सके। गौड़ पहुंचकर हुमायूं ने कानून व्यवस्था को, कानून व्यवस्था की स्थापना के लिए तुरंत कदम उठाए, पर इससे उसकी कोई भी समस्या हल नहीं हुई। गुजरात की तरह यहाँ भी लोग स्थानीय शासकों से लगाव रखते थे और मुगलों को बाहरी समझते थे। मुगल अमीरों की भी दिल्ली से जिसे वे अपना घर मानने लगे थे, दूर जाकर सेवा करने की कोई इच्छा नहीं थी। आगरा के तख्त पर बैठने का प्रयास करके उसके छोटे भाई हिंदाल ने हुमायूं की स्थिति को और भी बदतर बना दिया। उसकी और शेर खान के कार्यकलापों के कारण हुमायूं आगरा से बिल्कुल कट गया। उसे ना तो वहाँ से कोई समाचार मिल रहा था और ना ही रसद कुमक। गौड़ में तीन चार माह रहने के बाद एक छोटा सा दस्ता छोड़कर हुमायूं आगरा चला। अमीरों में असंतोष की सुगबुगाहट, बरसात का मौसम और अफगानों के बराबर परेशान करने वाले हमलों के बावजूद हुमायूं बिना किसी गंभीर हानि के अपनी सेना को बक्सर के पास चौसा तक ले जाने में सफल रहा। यह एक बड़ी उपलब्धि थी, जिसके लिए हुमायूं श्रेय का अधिकारी था। इसी बीच हिंदाल की बगावत को कुचलने के लिए कामरान लाहौर से आगरा पहुँच चुका था। निष्ठाहीन न होकर भी कामरान ने हुमायूं को कुमक भेजने का कोई प्रयास नहीं किया। यदि वह कुमक भेज देता तो सैन्य संतुलन मुगलों के पक्ष में हो सकता था। इन आघातों के बावजूद हुमायूं को अभी भी शेर खान के मुकाबले सफलता का विश्वास था। वह भूल गया था कि अब उसका सामना ऐसी अफगान सेना से था जो साल भर पहले वाली सेना से बहुत भिन्न थी। इस सेना ने अफगान में अब तक पैदा हुए सबसे कुशल सिपाह सलार के नेतृत्व में युद्ध का काफ़ी अनुभव और आत्मविश्वास प्राप्त कर लिया था। शेर खान के शांति प्रस्ताव के चकमे में आकर हुमायूं कर्मनाशा नदी पार करके उसके पूर्वी तट पर आ गया, जहाँ डेरा डाले अफगान सवारों को उस पर हमला करने का पूरा पूरा अवसर मिल गया। हुमायूं ने कच्ची राजनीतिक समझ की ही नहीं, बल्कि कच्ची सिपाह सलारी का भी परिचय दिया। उसने युद्ध क्षेत्र का गलत चुनाव किया और खुद को ऐसी स्थिति में डाल लिया कि उसे संभलने का भी मौका नहीं मिला। युद्ध भूमि से हुमायूं मुश्किल से अपनी जान बचाकर भागा और एक भिश्ती एक भिश्ती की सहायता से नदी पार किया। शेर खान को भरपूर लूट का माल हाथ मिले, हाथ में लगा। लगभग सात हज़ार मुगल सैनिक और अनेक प्रमुख अमीर मारे गए। चौसा की हार मार्च 1539 के बाद तैमूरी शहजादों और अमीरों के बीच पूर्ण एकता ही मुगल को बचा सकती थी। आगरा में कामरान के पास युद्ध में तपे दस हज़ार सैनिक की एक सेना थी, जिसे वह हुमायूं को देने को तैयार न था, क्योंकि हुमायूं की सिपह सलारी पर से उसे भरोसा, उसका भरोसा उठ चुका था। दूसरी ओर हुमायूं भी कामरान को अपनी सेना की कमान सौंपने को तैयार न था।
कि कहीं वह स्वयं सत्ता पाने के लिए उसका उपयोग न करे। भाइयों के बीच अविश्वास बढ़ता ही गया और अंत में कामरान अपनी अधिकांश सेना लेकर लाहौर वापस चला गया। हुमायूं ने आगरा में ताबड़तोड़ जो सेना बनाई थी, वह शेर खान का मुकाबला ना कर, नहीं कर सकती थी। फिर भी कन्नौज की लड़ाई मई 1540 बहुत तीखी रही। हुमायूं के दोनों छोटे भाई अस्करी और हिंदाल बुरी तरह से लड़े पर व्यर्थ। कन्नौज की लड़ाई ने शेर खान और मुगलों के बीच मामले का फैसला कर दिया। अब हुमायूं बिना राज्य का राजा था, जबकि काबुल और कंधार कामरान के हाथों में थे। अगले ढाई बरसों तक वह अपना राज्य वापस पाने की अनेक योजनाएँ बनाता हुआ सिंध और आसपास के क्षेत्रों में भटकता रहा। लेकिन उसके उद्यम में सहायता देने के लिए ना तो सिंध का शासक और ना ही मारवाड़ का शक्तिशाली राजा मालदेव तैयार था। इससे भी बुरा यह हुआ कि उसके अपने भाई उसके खिलाफ हो गए और उसे मार डालने या कैद करने का प्रयास करने लगे। हुमायूं ने धैर्य और साहस के साथ इन तमाम विपत्तियों का सामना किया। यही काल था जब हुमायूं के चरित्र का बेहतरीन पहलू सामने आया। हुमायूं ने आखिरी ईरान के शाह के दरबार में शरण ली और उसकी सहायता से 1545 ईस्वी में कंधार और काबुल को फिर से जीत लिया। आरंभ में हुमायूं के भाई पूरी तरह उसके वफादार रहे। उनके बीच वास्तविक मतभेद शेर खान की जीतों के बाद ही उभरे। कुछ इतिहासकारों ने हुमायूं और उसके भाइयों के बीच आरंभिक मतभेदों को और उसके चरित्र के कथित दोषों को अनावश्यक तूल दिया है। हुमायूं बाबर की तरह ऊर्जावान तो न था, पर अपने गलत ढंग से नियोजित बंगाल अभियान से पहले तक उसने एक समर्थ सेनापति और राजनीतिज्ञ होने का परिचय अवश्य दिया था। शेर खान के साथ हुई उसकी दोनों लड़ाइयों में शेर खान ने अपने को एक श्रेष्ठतर सेनापति साबित किया। हुमायूं का जीवन रूमानियत भरा है। वह अमीर से कंगाल बना और फिर कंगाल से अमीर हुआ। 1555 में सूर साम्राज्य के विघटन के बाद वह दिल्ली को फिर से जीतने में सफल हुआ, पर अपनी विजय का आनंद लेने के लिए वह बहुत दिनों तक ज़िंदा नहीं रह सका। वह दिल्ली के अपने किले की पुस्तकालय की इमारत की पहली मंजिल से गिरा और चल बसा। किले के ही पास उसकी चहेती पत्नी ने उसका एक शानदार मकबरा बनवाया। इस तरह उत्तर भारत में वास्तुशैली के एक नए चरण का सूचक है। यह इमारत जो थी, उत्तर भारत में वास्तुकली के, वास्तुकला के या वास्तुशैली के एक नए चरण की सूचक है, जिसके, जिसकी सबसे उल्लेखनीय विशेषता संगमरमर की शानदार गुंबद है। धन्यवाद।